नमस्कार जी, आ, मैं डॉक्टर कालीचरण गुप्ता स्काईलार्क इंडिया की तरफ से आया हुआ हूं। आपका शुभ नाम क्या है?
संजीव मौर्य।
हाँ संजीव मौर्य जी, जैसे कि मैं देख रहा हूं आपका एक कोल्ड है, कोल्ड में यहाँ पर आलू की छटाई हो रही है। छटाई के बाद क्या है, आप इसमें ट्रीटमेंट करके <clears throat> आप जो है फिर आलू खेत में बोते हैं। जैसा कि किसान भाई अमूमन बीज शोधन करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। <clears throat> बीज शोधन करने से या न करने से क्या फायदा है? जब आप बीज शोधन करते हैं, जैसे ये आलू है आपका, इसका जब बीज का शोधन करेंगे इसमें क्या होता है, फंगस लगा होता है। ये फंगस अभी कुछ नहीं दिखाई देगा, जब आप बुआई कर देंगे इसके बाद इसका फंगस फैलता है और यहां पर फिर चित्ती रोग बन जाता है या कई बीमारी आ जाती है। तो जब आपका पहले देखिए बीज शोधन, जमीन का शोधन, बीज शोधन करते हैं दवाओं से, जमीन का शोधन करते हैं। जमीन शोधन इसलिए करते हैं कि जमीन में जो फंगस पड़ा है वो मर जाए, जो बीज में लगा है वो शोधन करने से खत्म हो जाए। इसका क्या है मेन, हम जो आलू का बीज शोधन करते हैं इसके लिए हम एक वैक्सीन, वैक्सीन आती है। वैक्सीन एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि एक सिस्टम, सिस्टम में जाता है, सिस्टमिक फंजीसाइड है जो कि जमीन में जो फंगस लगा है वैक्सीन लगाने से इसका फंगस खत्म हो जाएगा, आलू साफ हो जाएगा। इस तरह जमीन में जैसे हम करते हैं, जमीन में जो फंगस पड़ा हुआ है उसको हम अच्छा से करते हैं। तो हमारा मेन उद्देश्य है कि जब बीज शोधन करते हैं तो किसान भाई अमूमन जैसे चाहे बहुत सारी दवाएं आती हैं और लगा देते हैं, कोई कंटेक्ट लगा देता है, कोई समक लगा देता है, कोई कोई लगा देता है। ये जो वैक्सीन को जो मैं बता रहा हूं, वैक्सीन एक सिस्टमिक फंजीसाइड है। तो सिस्टम में जैसे आप स्प्रे करेंगे तो पूरे सिस्टम में चला जाएगा और अंदर तक कहीं भी किसी तरह का फंगस लगा हुआ है उसको खत्म करता है। आखिर हम वैक्सीन ही क्यों लगाएं? अगर किसान भाई नहीं जानते हैं, हमारे बहुत सारे लाला होते हैं वो कंटेक्ट भी दे देते हैं, जबकि कंटेक्ट अगर आप फंजीसाइड लगाया तो आपका आलू गल जाएगा, ध्यान रखिएगा। आपको आलू गलन ना भी हो और कभी शोधन हो जाए, आपका फंगस मर जाए, इसके लिए वैक्सीन को प्रयोग करें। वैक्सीन से क्या होता है कि आपका जमाव भी अच्छा आता है और सा-, आलू साफ रहता है। अगर आपके जहां पर आलू आपने डाला हुआ है अगल बगल के फंगस जो लगे होते हैं उनको मारता है। जिसे आपका बहुत सारे फंगस होते हैं जमीन में पाए जाते हैं, तो एक फंगस ऐसा होता है कि जो फंगस में अगेती झुलसा भी ले आता है, पिछले झुलसा अलग अलग तरह के फंगस होते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग वैक्सीन एक एकड़ के एक एकड़ आलू में लगभग 25 बोरी लगता है। अगर बड़ा आलू है तो 30, छोटा आलू है गुल्ली है तो 25, 20 से 25 30 बीच में लोग आलू लगाते हैं। तो इसके लिए क्या कहते हैं, वैक्सीन को 250 एम एल वैक्सीन लीजिएगा और उसमें आप एक टंकी लीजिए 15 लीटर की और उसमें घोल बनाइएगा, आलू को फैला दीजिएगा। आलू जैसे यहां से ले गए, जैसे कोल्ड में है फैल रहा है, जैसे आपका आलू है ये, इस तरह से आप घर ले जाएंगे तो आलू को ले जाने के बाद 2 दिन तक बंद बोरी रखिए अपने घर में बरामदे में। इसके बाद दो दिन बाद आलू खोलिए, फैला दीजिए पॉलीथीन बिछा के, और फैलाने के बाद फिर उसमें वैक्सीन को ढाई सौ एम एल में, सवा सौ एम एल एक टंकी में स्प्रे करिए, फिर उसको फैला दीजिए, पैर से हिला दीजिए और फिर दोबारा करिए। जब आलू सूख जाए तब आप जो है उसको बंद करेंगे बोरे में। किसान भाई क्या करते हैं, अमूमन स्प्रे करने के बाद तुरंत समेट कर रख देते हैं और फैलाते नहीं है, तो उससे क्या होता है कि आलू के सड़ने की शिकायत बहुत रहती है। कोशिश करें कि आलू में हल्का सा अंकुरण आ जाए। जब अंकुरण आ जाए तो इसका मतलब वो जमने के लिए तैयार बैठा है, आप बुआई कर दें। बुआई करने के समय ही आप लेके जाएं और खेत में बोए, जिससे क्या है वैक्सीन का लगा हुआ आलू आपका जमाव चलाएगा, आपका बीमारी पूरी खत्म करेगा। धन्यवाद। आप कुछ आलू के बारे में और कुछ पूछना चाहते हैं?
बाकी तो सब ठीक ही है, जानकारी आपने दे दी सिस्टम के हिसाब से कि कैसे शोधन होना चाहिए वैसे।
हाँ हाँ, धन्यवाद।
बाकी और किसी को पूछना हो तो। ठीक है, धन्यवाद साहब आपका।
अच्छा, नमस्कार, नमस्कार।